जय हिंद एवरीवन, मैं समीर चौधरी UPSC हिंदी पे आप सभी का स्वागत करता हूं। तो हम लोग अपना CSAT सीरीज जो है इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो ऑलरेडी जो है मेरे ख्याल से 22 लेक्चर्स हो चुके हैं, आज ट्वेंटी थर्ड लेक्चर है। और कल वाले टॉपिक में हम लोगों ने एक नया एक प्रकार से सेक्शन स्टार्ट किया था लॉजिकल रीजनिंग वाला, और कल हम लोगों ने जो है सदृशता और समरूपता वाला टॉपिक किया था, एक प्रकार से एनालॉगी एंड सिमिलैरिटी वाला, ठीक है। तो आज हम लोग कोडिंग एंड डिकोडिंग उसी सीरीज में करेंगे जो आपका लॉजिकल रीजनिंग वाला है। और इसमें मैंने देखे हैं कि भाई यूपीएससी हो चाहे पीसीएस हो, इस वाले टॉपिक से कल वाला जो टॉपिक था उसमें तो मैंने देखा था कि सिर्फ पीसीएस में सवाल आए हुए थे, और जो आज वाला टॉपिक है इसमें यूपीएससी और पीसीएस दोनों से ठीक ठाक सवाल आए हुए हैं, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं कि भाई इस टॉपिक में है क्या, किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, कैसे सॉल्व करते हैं। तो ये CSAT सीरीज का पर्पज ही यही है कि भाई थोड़े थोड़े अलग अलग टॉपिक होते हैं, ढेर सारे टॉपिक्स होते हैं, और लेकिन आसान आसान टॉपिक्स होते हैं, ढेर सारे टॉपिक्स होते हैं। तो आपको थोड़ा थोड़ा जो है सबके बारे में बेसिक सीखना है। बाकी प्रश्न जो होते हैं वो आसान तरीके से होते हैं। लेकिन हाँ, इसमें एक समस्या है कि अगर भाई बिना देखे चले गए आप, खुद से ही आप पढ़ सकते हैं, या कोई इस तरह की सीरीज जैसे मैं फॉलो कर रहा हूँ, कवर कर रहा हूँ, आप इस, इसके थ्रू कवर कर सकते हैं। एक बार कर लीजिएगा तो बेसिकली जो है आपके लिए चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो कोडिंग एंड डिकोडिंग वाले टॉपिक में अगर हम लोग देखा जाए तो आपको ये सीरीज बेसिकली अगर पसंद आ रहा है, अगर आपको लग रहा है ये सीरीज आपकी प्रिपरेशन में हेल्पफुल है, तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं जिनको आवश्यकता है। तो कोडिंग एंड डिकोडिंग वाले टॉपिक में हम लोग देखा जाए तो इसमें जो अल्फाबेट्स बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, जैसे ए बी सी डी, ठीक है। तो बेसिकली आपने जो है ए बी सी डी ये तो आपने पढ़ा ही होगा बचपन में, class class one nursery L K G में ही बेसिकली आपको पढ़ाया जाता है ए बी सी डी, उस पर बेस्ड प्रश्न बनते हैं, ठीक है। तो इसे आपके <laughs> एल के जी और ए बी कहते हैं नर्सरी के नॉलेज का चेक है कि आपने ठीक से पढ़ा है कि नहीं ए बी सी डी, ठीक है। तो देखते हैं भाई किस प्रकार के प्रश्न बनते हैं। तो इसमें क्या होता है कि भाई आपको जो है सिमिलरिटी देखी जाती है कि भाई आपको इसे यहाँ एक प्रश्न दिया हुआ है, प्रश्नों के माध्यम से हम लोग समझते हैं कि भाई इसे यहाँ पे दिया हुआ है राम, ऐसे यहाँ पे दिया हुआ है तनु, ठीक है। तो आप देखिए राम और तनु को एक डिजिट से यहाँ पर रिप्रेजेंट किया हुआ है, तो किस प्रकार से किया हुआ है, ऐसे आर, तो जैसे ए बी सी डी पे कुल मिला के आपको ही पता है कुल मिला के छब्बीस अल्फाबेट होते हैं, ठीक है। कुल मिला के छब्बीस इस प्रकार से अल्फाबेट होते हैं, अक्षर होते हैं, ठीक है, वर्णमाला में। तो ए को जो है वन से रिप्रेजेंट किया है, बी को दो से किया है, सी को तीन से, डी को चार से, ई को पाँच से, इस प्रकार से जो है जेड को छब्बीस से किया है, पहली बात। तो दूसरी बात, जैसे इस प्रकार के जो भी प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले आप A B C D E F जो है वो तुरंत अपने कॉपी पे एक जगह लिख लीजिए कोने में, ठीक। उससे क्या होगा, आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी होगी। तो उसी सीरीज में जो है मैं अभी दो चार एग्जाम्पल थोड़ा आपको समझाऊंगा कि भाई किस प्रकार के प्रश्न बनते हैं, ठीक है। अब आइए प्रश्न देखते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, यदि अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम को उल्टा कर दिया जाए तो नए क्रम में आया हर वर्ण उस वर्ण को निरूपित करे जिसका मूल स्थान उसने लिया हो।
तो निम्नलिखित में से कौन सा एक लखनऊ को निरूपित करता है? तो एक प्रकार से जो भी वर्णमाला है, जो भी एक प्रकार से जो अल्फाबेट्स हैं, उसके जो सीक्वेंस है उसको हम लोग उल्टा कर दें तो कौन सा अक्षर बनेगा लखनऊ के हिसाब से, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बोला कि कोई भी प्रश्न हो उसके हिसाब से आपने एबीसीडी लिख के अपने रखना है। तो मैंने भी यहाँ पे एबीसीडी लिख के रखा है ताकि आपका समय जो है बर्बाद ना हो समझाने में। तो मान लीजिए यहाँ पे लखनऊ की बात कर रहा है कि यहाँ पे basically Lucknow L U C K N O W, ठीक, देख सकते हैं आप यहाँ पे लखनऊ की ये स्पेलिंग है L U C K N O W. अब देखिए लखनऊ जो है इसको अपने को क्या करना है, प्रश्न के हिसाब से बोल रहा है कि वर्णमाला के क्रम को उल्टा कर दिया जाए। अब देखिए एल, एल आपको कहाँ दिख रहा है, बारहवें नंबर पे, ठीक है, बारहवें नंबर पे दिख रहा है, मतलब शुरुआत से बारहवें नंबर पे जो है वो एल है, ठीक। तो इसका वर्ण क्रम अगर हम लोग उल्टा करें, उल्टा करें मतलब जेड को अगर हम वन माने, वाई को हम टू माने, एक्स को हम तीन माने, तो बारहवां कौन सा होगा? तो चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, समझ रहे हैं, ठीक है। तो एल की जगह पे क्या आ गया अपना, एल की जगह पे पहला अक्षर आ गया अपना ओ, ठीक, ये ओ आ गया। फिर क्या है, दूसरा यू है। यू क्या है, यू आपका पीछे से छठा है, आप देख सकते हैं यू जो है आपका पीछे से कौन सा है, छठा है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो बेसिकली अगर हम उल्टा करेंगे तो यू के सामने क्या आएगा, यू के सामने आएगा आगे से छठा, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब एफ आएगा। तो ओ के बाद क्या आ गया, एफ आ गया। देखिए कोई ऑप्शन मैच कर रहा है नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे दो ऑप्शन मैच कर रहे हैं, सी और डी, जिसमें ओ और एफ आ रहे हैं। चलिए ठीक है, अब तीसरे नंबर पे चेक करते हैं, क्योंकि इन दोनों में से भी अपने को देखना है कि इन दोनों में से सही कौन सा है। तो तीसरा है एल यू सी, तो सी क्या है, आगे से तीसरा है, सी आगे से तीसरा है, तो पीछे से तीसरा कौन सा हो गया, पीछे से तीसरा आपका एक्स हो गया। तो तीसरा मतलब हो जाएगा जो सी के सामने होगा वो एक्स होगा, ठीक। तो यहाँ पे भी जो ऑप्शन फिर से चेक करिए, तो यहाँ पे तीनों पे भी जो है शुरुआत का मैच कर गया, अगला पी भी मैच कर रहा है। तो अभी देखते हैं लास्ट तक अपने को जाना पड़ेगा, लास्ट तक क्या होता है। तो आप डायरेक्टली जैसे कि आप देख सकते हैं, आप थोड़ा सा स्मार्ट बनेंगे तो आपको ये O X, O F X, P M L इतना चेक करने की जरूरत नहीं, आप लास्ट वाला चेक कर लीजिए कि ई के सामने क्या है, मतलब डब्लू के सामने क्या आएगा, डब्लू के सामने ई आएगा या डी आएगा। तो डब्लू जो है एक प्रकार से देखा जाए तो डब्लू जो है पीछे से चौथा है, एक दो तीन चार, तो आगे से चौथा कौन सा होगा, डी, मतलब डब्लू के सामने डी होगा। इस ऐसा मैंने इसलिए किया कि सामने का तो ओ एफ आ ही गया, मतलब ये दोनों ऑप्शन तो एलिमिनेट हो ही गए, बचा दिए दो ऑप्शन। इन दोनों ऑप्शन में हमने देखा कि शुरुआत के तो यहाँ पे जो, आ, जो है letters O F X P M L इतना तो सेम आ रहा है, अपने को लास्ट वाला चेक करना है, और लास्ट वाला चेक करने के लिए अपने को डब्लू के सामने कौन सा आएगा उल्टा करने पे, तो डब्लू के सामने उल्टा करने पे जो कि डब्लू जो है पीछे से चौथा है तो आगे से चौथा डी आएगा। तो I hope आपको ये वाला जो है एग्जाम्पल समझ में आ गया। ये आपका यूपीएससी 2022 का प्रश्न है और आप देख सकते हैं कि यूपीएससी में इस प्रकार के प्रश्न बन रहे हैं। अगर मैंने आपको समझाया, इतना कुछ समझाने में बेसिकली टाइम लगा, नहीं तो ये प्रश्न जो है आपको डेढ़ से दो मिनट लगते हैं एक क्वेश्चन पे एग्जाम में, और उतना समय में ये प्रश्न निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। एक कूट भाषा में मैथमेटिक्स को, एक कूट भाषा में मैथमेटिक्स को, मैथमेटिक्स को ये लिख दिया L B S I D N Z U H D R, ठीक है। तो भाई केमिस्ट्री को क्या लिख सकते हैं? फिर से वही प्रश्न बन रहा है कि मैथमेटिक्स को अगर हम मैथमेटिक्स इस प्रकार इस प्रकार के प्रश्न यूपीएससी में पूछे जाते हैं, पीसीएस में पूछे जाते हैं। मैथमेटिक्स को ये लिख दिया तो केमिस्ट्री को क्या लिखेंगे, ठीक है, देखते हैं। फिर से मैंने जैसा कि बोला कि आपको बेसिक्स वही है कि आपको जो है ये अल्फाबेट्स, आपको जो है ये अल्फाबेट्स लिख के तैयार रखना है, ठीक है ना। तो अपने को क्या है मैथमेटिक्स, तो मैथमेटिक्स को क्या लिखा हुआ है, तो मैथमेटिक्स को लिख लीजिए एम ए टी एच, ठीक है, ये मैथमेटिक्स मैंने लिख दिया। तो मैथमेटिक्स के सामने क्या है, L B S I D N, L B S I D N, फिर आगे क्या है Z U H D R, Z U H D R, मतलब एम के सामने आपका एल है, ए के सामने बी है, टी के सामने एस है, एच के सामने आई है, ई के सामने डी है, एम के सामने एन है, ए के सामने जेड है, टी के सामने यू है, आई के सामने एच है, सी के सामने डी है, एस के सामने आर है। अब देखिए इसमें क्या सीक्वेंस बन रहा है। एम के सामने एल है, एम कहाँ आपको दिख रहा है, एम यहाँ पे है, मतलब एम में से मैं वन माइनस कर दूं तो मेरे को एल मिल जा रहा है, मतलब एम माइनस वन एल है। फिर ए के सामने बी है, ए में प्लस वन में कर दूं, मतलब एक, एक अल्फ़ाबेट आगे करूं तो मुझे बी मिल जा रहा है, ए प्लस वन, ठीक। फिर टी के सामने एस है, टी के सामने एस है मतलब टी में से मैं एक पीछे चला जाऊं, मतलब एक माइनस कर दूं तो एस मिल जा रहा है, मतलब माइनस वन। एच के सामने आई है, मतलब मैं एच के एक प्लस कर दूं तो आई मिल जा रहा है। तो आप सीक्वेंस देख पा रहे हैं कि पहला जो है माइनस वन, दूसरा प्लस वन, फिर तीसरा माइनस वन, चौथा प्लस वन, पांचवा माइनस वन होगा, छठा प्लस वन होगा, सातवां माइनस वन होगा, आठवां प्लस वन होगा, ठीक है, फिर माइनस वन, फिर प्लस वन, फिर माइनस वन, ठीक है। अब सिमिलरली आपको बोला है केमिस्ट्री के सामने ऐसे ही लिख के बताइए क्या अक्षर, मतलब एक प्रकार से क्या वर्ड बनेगा। तो केमिस्ट्री पहले स्पेलिंग लिख लीजिए, ठीक है, ये आपने केमिस्ट्री लिख दिया। आपको फिर वही माइनस वन प्लस वन वाला हिसाब करना है। शुरुआत कहाँ से करना है, माइनस वन से, जैसा कि पिछले वाले में किया है, ठीक है। तो माइनस वन प्लस वन आपको करना है, तो यही आपको करना है। तो सी में माइनस वन कर दीजिए, मतलब सी से एक वर्ड में एक लेटर में पीछे जाऊंगा तो क्या मिलेगा मेरे को, बी। एच में प्लस वन कर देंगे, मतलब एच से एक लेटर आगे जाएंगे तो क्या मिलेगा मेरे को, आई।
सिमिलरली ई में मैं एक माइनस कर दूंगा, तो ई में माइनस वन करूंगा तो क्या आ जाएगा, डी, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे डी। और एम में प्लस वन करूंगा मतलब एम में एक लेटर मैं आगे जाऊंगा, एम से एक लेटर आगे एन आएगा, ठीक है। तो ये आपका एन। देखिए कोई ऐसा लेटर बन रहा है जिसमें B I D N option में हो, हाँ तो एक ही ऑप्शन है जिसमें बी I D N आ रहा है, बी वाला, ठीक है। इतने ही आसान सवाल होंगे बेसिकली। इसमें भी मेरे को, मेरे को लगता है समझाने में दो तीन मिनट लग गए, नहीं तो इसमें सॉल्व करने में मुश्किल से आपको और भी कम समय लगेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, ए से जेड तक के वर्ण को एक से छब्बीस तक क्रमशः क्रमांकित करते हैं। तो तो ऑलरेडी मैंने स्मार्ट हूँ, मैं स्मार्ट हूँ, आप भी स्मार्ट बन जाइए। तो मैंने ऑलरेडी जो है ए से लेकर जेड तक को मैंने कर दिया है क्रमांकित। मुझे ए बी सी डी वाला प्रश्न इस प्रकार से दिखेगा, जहाँ पे ये सीक्वेंस वाला रहेगा। मैं तुरंत ए से जेड लिख लूंगा अपने कॉपी पे, आप भी एग्जाम में लिख लीजिएगा, ठीक है। तो आपने ए से जेड इस प्रकार से लिख लिया। अब बोल रहा है बेसिकली प्रश्न में क्या बोल रहा है कि जी एच आई को पंद्रह अठहत्तर कहते हैं और डी ई एफ को नौ सौ बारह कहते हैं, ठीक है। तो प्रश्न में कह रहा है, प्रश्न में कह रहा है जी एच आई इसको हमने पंद्रह सौ अठहत्तर लिख दिया और डी ई एफ इसको हमने नौ सौ बारह लिख दिया, ऐसा प्रश्न में कह रहा है। अच्छा ठीक है। अब देखिए सीक्वेंस जैसा कि बोला उसने प्रश्न में खुद कहा है कि भाई ए बी सी डी को आप एक से लेकर छब्बीस के क्रम में इस प्रकार से लिख दीजिए। तो एक से छब्बीस के क्रम में ऑलरेडी मैंने लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जी वाला जो अल्फाबेट है उसके सामने क्या है, सात, तो जी के सामने सात, एच के सामने क्या है, आठ, तो एच के सामने आठ, आई के सामने क्या है, नौ, मतलब नौवें नंबर पे आई है, ठीक। तो बोल रहा है कि भाई इसको मैंने पंद्रह सौ अठहत्तर लिखा, क्यों लिखा, क्योंकि सात सौ नवासी मैंने लिखा है इनके न सीक्वेंस पे, सीक्वेंस के हिसाब से इस नंबर को मैं सात सौ नवासी लिखा। इसमें आप दो से मल्टीप्लाई कर दें तो ये पंद्रह सौ अठहत्तर आएगा। सिमिलरली प्रश्न में लिखा हुआ है कि डी ई एफ को नौ सौ बारह कहा गया है, डी के सामने चार है, ई के सामने एफ पाँच है और एफ के सामने छः है, मतलब डी ई एफ को चार सौ छप्पन लिख सकते हैं, मतलब चार सौ छप्पन में मैं दो से मल्टीप्लाई कर दूं तो नौ सौ बारह आएगा। तो प्रश्न में पूछ क्या रहा है आपसे इसमें कि भाई ए बी सी को क्या लिख सकते हैं, ए बी सी को क्या लिख सकते हैं। तो वही काम करिए जो इन दोनों के साथ प्रश्न में किया हुआ है। ए वन है, बी टू है, सी तीन है, ठीक है। तो ए के सामने वन, बी के सामने टू, सी के सामने तीन, और मेरे को अगर नंबर चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक सौ तेईस में दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपका टू फोर्टी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो वही हमने किया, तो यहाँ पे क्या आ गया, एक ऑप्शन मेरे को टू फोर्टी सिक्स दिया हुआ है, ये आपके यूपीएससी दो हज़ार बीस में। तो आप देख सकते हैं हर साल इस प्रकार के प्रश्न, एक एक प्रश्न आए हुए हैं, ठीक है। और पीसीएस में भी आए हुए हैं, अभी हम लोग आगे देखेंगे। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एसीपीक्यू को बीईएसयू, एसीपीक्यू को बीईएसयू और कह सकते हैं, तो एमएनजीआई को क्या कह सकते हैं, ऐसा प्रश्न है, ठीक है। तो एसीपीक्यू को, क्या प्रश्न है? ए सी पी क्यू, इसको हमने क्या कह दिया? बी ई एस यू, मतलब ये आपस में अनुपात है, इस प्रकार से साइन है कि भाई सिमिलर है, तो बी ई एस यू, तो इसको हम बी ई एस यू इस प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए तो प्रश्न पूछ क्या रहा है कि एम एन जी आई को क्या कर सकते हैं, एम एन जी आई इसको क्या कर सकते हैं। अब ए सी पी क्यू का सीक्वेंस देखिए, ए, ए के सामने बी है, मतलब ए में मैंने वन ऐड कर दिया तो बी, मतलब इसमें मैं प्लस वन कर दे रहा हूं तो मुझे बी मिल जा रहा है। सी में मैं प्लस टू कर दे रहा हूं तो ई मिल जा रहा है, मतलब सी को मैं प्लस टू कर दिया तो ई मिल गया। पी के सामने एस है, मतलब आप देख सकते हैं पी के सामने एस, मतलब पी प्लस थ्री, मतलब प्लस थ्री कर दे रहा हूं तो एस मिल जा रहा है। और क्यू के सामने यू है, क्यू के सामने यू है तो एक दो तीन चार, मतलब क्यू में मैं चार ऐड कर दे रहा हूं तो मुझे यू मिल जा रहा है। मतलब ए सी पी क्यू को, ए सी पी क्यू को मैंने plus one plus two plus three plus four alphabet में किया तो मुझे नया वर्ड मिल गया। सिमिलरली मुझे करना क्या है कि एम के सामने प्लस वन कर दूंगा, एन के सामने प्लस टू कर दूंगा, जी के सामने प्लस थ्री कर दूंगा और आई के सामने प्लस फोर कर दूंगा, तो मुझे बेसिकली क्या मिल जाएगा, नया वर्ड मिल जाएगा। सिंपल, एम के सामने प्लस वन करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, एन मिलेगा। एन के सामने प्लस टू करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, पी मिलेगा। फिर जी के सामने प्लस थ्री, जी के सामने प्लस थ्री करेंगे, वन टू थ्री, आपको क्या मिलेगा, जे मिलेगा। और आई के सामने प्लस फोर, आई के सामने प्लस फोर, एक दो तीन चार, तो आई के सामने प्लस फोर करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, एम। तो नंबर जो वर्ड बनेगा क्या बनेगा, N P J M. Option में पक्का दिया होगा एन पी जे एम, देखिए दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है, दिया हुआ है, ठीक है, बी ऑप्शन। तो इसी प्रकार के आसान सवाल आपको बेसिकली एग्जाम में आएंगे। अगर आप नहीं सॉल्व करके जाएंगे, बिना देखे चले जाएंगे, तो आपको यही प्रश्न जो है एग्जाम में मुश्किल लगेंगे भाई, लेकिन एक बार देखे होंगे, एक बार सॉल्व किए होंगे तो यही आसान हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि बी से आगे अंग्रेजी वर्णमाला का प्रत्येक एकांतर अक्षर छोटे अक्षर में लिखा जाए। अब प्रश्न को समझिए क्या कह रहा है, प्रश्न को सबसे पहले बात समझिए कि भाई ये कह क्या रहा है इस प्रश्न में, ठीक है। बोला बी से आगे, बी से आगे अपने को लिखना है अंग्रेजी वर्णमाला, तो अंग्रेजी वर्णमाला तो वही है A B C D E F G H, लेकिन मेरे को बी से आगे लिखना है, शुरुआत बी से करना है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है बी समेत, बस बी से शुरुआत करना है। प्रत्येक एकांतर छोटे अक्षर में, मतलब एक छोटा अक्षर होगा जैसे कि लोअर अल्फाबेट, एक बड़ा अल्फाबेट, ठीक है, तो मतलब एक कैपिटल में होगा एक स्मॉल में होगा। तो अपने को शुरुआत जो है <clears throat> बोल रहा है कि भाई बी से आगे बी समेत अंग्रेजी वर्णमाला का प्रत्येक अक्षर अक्षर छोटे अक्षरों में लिखा जाए, शेष अक्षरों को बड़े अक्षरों में लिखा जाए, तो वर्ष के उत्तरार्ध के प्रथम मास को कैसे लिखा जाए, ठीक है। तो वर्ष के उत्तरार्ध, एक महीने, एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह महीने होते हैं, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून। तो जनवरी से लेकर जून तक जो है एक प्रकार से छह महीने बीत जाते हैं, छह महीने बीत जाते हैं ना, तो ये बोला उत्तरार्ध, मतलब उत्तरार्ध मतलब ठीक सेंटर में जो भी आएगा, मतलब एक प्रकार से जून के बाद अगला महीना, जून के बाद अगला महीना, तो जुलाई आएगा, जून के बाद जुलाई आएगा। तो जुलाई को बोल रहा है कि अल्फाबेट के हिसाब से किस प्रकार लिखेंगे। अगर हम अल्फाबेट इस प्रकार से लिखें, और अल्फाबेट में वो बोल क्या रहा है कि अपने को अल्फाबेट इस प्रकार से लिखना है कि बी से आगे अंग्रेजी वर्णमाला का प्रत्येक एकांतर अक्षर छोटे अक्षरों में लिखा जाए और शेष अक्षरों को बड़े अक्षरों में लिखा जाए, ठीक है। तो हम लोग अल्फाबेट लिखना शुरू करें तो बी मतलब पहला अक्षर छोटा, फिर बड़ा, फिर छोटा, फिर बड़ा, फिर छोटा, फिर बड़ा, फिर छोटा, फिर बड़ा, तो B C D E F G H, ठीक है। आई, आई हो गया, आई के बाद जे, जे सॉरी स्मॉल रहेगा, ठीक है, जे जो है बेसिकली आपका स्मॉल रहेगा। फिर क्योंकि देखिए सबसे पहले छोटा स्मॉल लेटर है, फिर कैपिटल लेटर है, फिर स्मॉल लेटर है, फिर कैपिटल लेटर है, फिर स्मॉल लेटर है, कैपिटल लेटर है। प्रश्न में बोल रहा है कि हर दूसरा जो है वो एक प्रकार से अल्फाबेट जो है वो कैपिटल है और पहला हम लोग स्मॉल से शुरू कर रहे हैं, ऐसा प्रश्न में कहा है, ठीक है। तो जे के बाद, जे के बाद स्मॉल, जे के बाद स्मॉल जे है, ये स्मॉल जे, फिर कैपिटल के, फिर स्मॉल एल, ठीक है, फिर कैपिटल एम, फिर स्मॉल एन, तो B C D E F G H I J K L M N, फिर कैपिटल ओ, फिर small P, M N O P, फिर क्यू, फिर आर, फिर एस, फिर टी, फिर यू, फिर वी, तो A B C Q R S T U V W, W small X capital Y small Z. मतलब ये वर्णमाला बनेगी प्रश्न के हिसाब से। अब इसी वर्णमाला के हिसाब से आपको जुलाई मंथ लिखना है, तो जुलाई मंथ में स्मॉल जे आ रहा है तो सबसे पहले स्मॉल जे हो जाएगा, फिर अगला यू है तो यू क्या है, यू आपका कैपिटल में है तो यू कैपिटल में लिख दीजिए, फिर एल स्मॉल में है तो एल को आप स्मॉल में लिख लीजिए, फिर वाई कैपिटल में है तो वाई कैपिटल में लिख दीजिए। तो जुलाई मंथ आप इस प्रकार से लिखेंगे। तो एक प्रश्न जो है अच्छा प्रश्न था, मैं ऐसा मानता हूँ, ये डी ऑप्शन हो जाएगा। तो इस प्रकार के प्रश्न जो है यूपीएससी पूछ रही है, ठीक है, अच्छा प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, यदि मुंबई के लिए कूट, मतलब मुंबई को आप इस प्रकार से लिख सकते हैं तो दिल्ली को आप क्या लिख सकते हैं। सेम प्रश्न अभी हम लोगों ने किया था, वो केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स वाला सेम प्रश्न है, ठीक है। खैर चूंकि यहाँ पे है तो हम लोग सॉल्व करके देखते हैं क्या है, ठीक है। तो मुंबई को हम लोग L L S J X V C लिख सकते हैं। तो मुंबई, मुंबई, ठीक है, इसको हम लोग क्या सकते हैं, L S J X, L S J X V C, ठीक, तो एक्स वी सी, ठीक, ऐसा लिख सकते हैं। तो देखिए क्या सिमिलैरिटी है, एम के सामने एल है, एम के सामने एल है ना, तो एम में से मैंने माइनस वन कर दिया तो एल आ गया, तो मतलब पहला तो हो गया माइनस वन। फिर यू के सामने एस है, यू के सामने एस है, तो मतलब यू में से माइनस टू कर दिया, तो यू में से माइनस टू कर दिया तो एस आ गया। फिर एम के सामने जे है, तो एम के सामने जे है मतलब एम माइनस थ्री कर दिया, तो minus one minus two minus three. B के सामने एक्स है, तो बी के सामने एक्स है, ठीक है, तो एक प्रकार से जो है बी शुरुआत से, बी शुरुआत से जो है B M U M B A I, तो बी के सामने एक प्रकार से क्या है, एक्स है। तो बी में से आप कितना पीछे जाएंगे, एक दो तीन चार, तो बी में से माइनस चार करेंगे तो ये एक्स आ जाएगा। फिर ए के सामने यू है, तो ए के सामने पीछे अगर हम लोग जाएंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो ए के सामने अगर यू है तो एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब आपको छः पीछे जाएंगे तो यहाँ पे यू मिलेगा। और आई के सामने सी है, तो आई के सामने सी है, इसका मतलब आप मान लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक। तो आई के सामने फिर से छः जाएंगे तो ये आपको सी मिलेगा, ठीक है ना। तो सॉरी यहाँ पे वी है, ये वी है तो यहाँ पे पाँच ही होगा। ए के सामने वी है, वो मैं फिर से करेक्ट कर दे रहा हूँ। ए के सामने क्या है, वी है, ठीक है, मैंने इसको यू पढ़ लिया था, तो प्रश्न में वी दिया हुआ है। तो ए से, ए से हम लोग को अगर पीछे जाना है तो एक दो तीन चार पाँच, वही मैं सोचा कि भाई एक दो तीन चार पाँच छः का सीक्वेंस बन रहा है, तो कहाँ से दो बार छः आ गया, तो एक दो तीन चार पाँच छः। एक प्रकार से आप देख सकते हैं कि मुंबई को L S J X V C लिखा है, तो minus one minus two minus three minus four minus five minus six ये हम लोगों ने किया है। तो सिमिलरली नए वाले लेटर के साथ कर दीजिए, दिल्ली को अपने को लिखना है, ठीक है, तो अपने को दिल्ली के साथ ऐसे ही लिखना है, ये दिल्ली की स्पेलिंग हो गई, ठीक है ना। अब इसको लिखिए, डी में से माइनस वन करिए तो ऑब्वियसली सी आएगा, डी में से आप एक पीछे जाएंगे तो सी ही आएगा। ई के सामने दो बार माइनस करिए, ठीक है, तो ऑब्वियसली ई के सामने दो बार माइनस करेंगे तो क्या आएगा, सी ही आएगा, सी सी। एल में तीन बार माइनस करिए, तो एल में तीन माइनस करिए तो कहाँ आ जाएगा, के जे आई, यहाँ क्या आ जाएगा, आई। एच में चार माइनस करिए, एच में चार, एक दो तीन चार, डी आएगा, ठीक है, तो डी। और आई में पाँच कर दीजिए, आई में पाँच कर दीजिए, एक दो तीन चार पाँच, डी आएगा।
अब देखिए इस तरह के जो प्रश्न होते हैं, इस प्रकार के जो भी प्रश्न होते हैं, जैसे ये ऑप्शन आ जाएगा, इस प्रकार के जो भी प्रश्न होते हैं आपको इतना करने की जरूरत नहीं है। जैसे शुरुआत में ही मैंने भी सॉल्व किया तो दो बार सी आ गया शुरुआत में ही, तो आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि ऑप्शन में आप देख सकते हैं कि ये वाला तो ऐसे एलिमिनेट हो गया, सॉरी, तो तीसरा वाला आई, तो यहीं से जो है पता चल जाएगा कि ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि तीसरे नंबर पे आई जो है वो इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। चलिए ठीक है, इन दोनों में आपको ए और डी में फिर आगे बढ़ना पड़ेगा। तो चौथे वाले में यहाँ पे डी है और पांचवें में यहाँ पे एफ है, ठीक है। तो यहाँ पे तो चूंकि अपने को डी आ रहा है, तो आपको लास्ट तक जाने की जरूरत नहीं है, आप ऑप्शन साथ साथ चेक करते रहिए कि भाई कहाँ तक आपको जाने की आवश्यकता है, कहाँ से आपका ऑप्शन निकल जा रहा है, बस आपको इतना देखना है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यदि रेमन को, अब सेम प्रश्न इस प्रकार के बन रहे हैं, आप देख सकते हैं, रेमन को, ये रमन नहीं है, रेमोन है, ठीक है। तो आप तो रेमन को one two three four five के रूप में लिख सकते हैं, तो दिनेश को क्या लिख सकते हैं? तो दिनेश को भी, अच्छा रमन को भी दे दिया है कि one two three four five, Raman नहीं है रेमोन है, और दिनेश को six seven five eight four nine लिख सकते हैं। तो हमम इसको क्या लिख सकते हैं? खैर देखते हैं क्या है। तो एक प्रकार से इसको पहले मैं यहाँ से मिटा देता हूँ। तो जो प्रश्न है वो ये है कि आर ए एम ओ एन, ये रेमोन है जिससे अपने रमन सर का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये रेमोन है, ठीक है। तो रेमन को हम लोग one two three four five लिख सकते हैं, मतलब one two three four five ये हमने रेमन को लिख दिया। अब नेक्स्ट है आपका दिनेश, दिनेश को six seven five eight four nine, तो दिनेश, दिनेश, दिनेश six seven eight five four nine, ठीक। तो six seven eight, six seven five eight four nine, six seven five eight four nine ये लिख सकते हैं। तो प्रश्न में पूछ रहा है आपसे, क्या पूछ रहा है प्रश्न में? प्रश्न में पूछ रहा है हमम, इसको क्या लिख सकते हैं? ये भी हम लोग बगल में लिख लेते हैं, हमम, H A M A M, इसको हम लोग क्या एक प्रकार से अक्षर के रूप में क्या ले सकते हैं? आप ऑप्शन देख सकते हैं, आपको नंबर बताना है किस नंबर पे लिख सकते हैं। तो बहुत प्रश्न आसान है, प्रश्न जो है बहुत आसान है। हमम में क्या आ रहा है? एच आ रहा है, ए आ रहा है और एम आ रहा है, बस ये तीन लेटर आ रहे हैं, एच ए एम। अब देखिए एच को नाइन से रिप्रेजेंट किया गया है, ए को दो से रिप्रेजेंट किया गया है और एम को तीन से रिप्रेजेंट किया गया है। तो एच के सामने नाइन लिख दीजिए, ए के सामने दो लिख दीजिए, एम के सामने तीन लिख दीजिए, ए के सामने दो लिख दीजिए और एम के सामने फिर से तीन लिख दीजिए। तो nine two three two three, nine two three two three, मतलब ये बी वाला जो ऑप्शन है ये आपका सही हो जाएगा। इतने ही लड्डू टाइप क्वेश्चन होंगे, बस बेसिकली आपको अप्रोच करने आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी निश्चित कोड में दो सौ छप्पन का अर्थ लाल रंग चाक है, ठीक है, चाक, चौक नहीं चाक, तो च के ऊपर जो है वो लगाना भूल गया, चौक होना चाहिए, चाक लिखा है। खैर चलिए, तो दो पाँच छः को जो कहता है प्रश्न में लिख दीजिए, दो पाँच छः, दो पाँच छः को क्या लिखा है? लाल, लाली मेरे लाल की जित देखूं तित लाल, ये कबीरदास का दोहा है शायद। तो लाल रंग चाक, ठीक है, लाली देखन में चली मैं भी हो गई लाल। खैर, तो दो सौ छप्पन को लाल रंग चाक लिख दिया। पाँच सौ नवासी को हरा रंग फूल, तो पाँच सौ नवासी को लिख दिया हरा रंग फूल, ठीक है। अब बोल रहा है कि भाई सफेद किस अंक को इंगित करता है, ऐसा प्रश्न में पूछ रहा है। तो अपने को बताना है कि भाई दो सौ छप्पन को लाल रंग चाक लिख दिया, पाँच सौ नवासी को हरा रंग फूल और दो सौ चौवन को सफेद रंग चाक। तो ये भी लिख लेते हैं, दो सौ चौवन को सफेद रंग चाक। तो बोल रहा है कि सफेद का मतलब कौन सा अंक हुआ, ऐसा प्रश्न में पूछ रहा है। अच्छा, आपको एक चीज दिख रही है, इसमें भी रंग लिखा हुआ है, इसमें भी रंग है और इसमें भी रंग है, ठीक है। तो ऐसा कौन सा लेटर है जो तीनों में कॉमन है? पांच इसमें भी कॉमन है, इसमें भी कॉमन है, इसमें भी कॉमन है, बाकी कोई लेटर जो है आपस में कॉमन नहीं है। इसका मतलब रंग को जो है वो पांच अंक से इंगित किया गया है, रिप्रेजेंट किया गया है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे मुझे पांच के अलावा दो, दो एक ऐसा लेटर है जो मुझे यहाँ पे भी दिख रहा है, यहाँ पे भी दिख रहा है, ठीक है। तो आप देख लीजिए इन दोनों में से क्या कॉमन है, तो इसमें चाक कॉमन है, उधर दो, इस साइड दो कॉमन है, इस साइड चाक कॉमन है, ठीक है। तो इसका मतलब जो चाक है, चाक इसको जो है वो दो से रिप्रेजेंट किया गया है। बचा क्या? सफेद। तो दो सौ चौवन, इसको फिर से लिख लेते हैं ठीक से, दो सौ चौवन। तो दो सौ चौवन में रंग के लिए पांच हो गया, चाक के लिए दो हो गया, तो बचा क्या? चार। तो चार जो है वो क्या हो जाएगा? सफेद को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। बस ऐसे ही लड्डू टाइप क्वेश्चन होंगे बेसिकली। अगर आप ठीक से नहीं दे-, देख के जाएंगे, मुझे भी, मैं ऐसे ही देखता था तो मुझे लगता है क्या प्रश्न है, लेकिन मैं ठीक से देखा तो भाई लगा कुछ है ही नहीं, लड्डू है, ठीक है। तो इसी प्रकार से जो है कोई भी एक फोबिया होता है, एक फोबिया होता है कि भाई आसान है मुश्किल है। नेक्स्ट, किसी मिलिट्री कोड में सिस्टम को सिसमेट और नियरर को ये कहते हैं, जो भी ये लिखा हुआ है, तो उसी से हम फ्रैक्शन को क्या कह सकते हैं, इस प्रकार का प्रश्न है, ठीक है। तो इसको हम लोग यहीं सॉल्व कर देते हैं। तो मान लीजिए ये सिस्टम है, ठीक है, सिस्टम बहुत ही कॉमनली यूज्ड वर्ड है, हम लोग बोलते थे सिस्टम, ये सिस्टम ठीक नहीं है। तो सिस्टम को जो है सिसमेट लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? सिसमेट। फिर बोला नियरर मतलब नजदीक, नियरर, ठीक। इसको क्या लिखा हुआ है? A N, A N R E R, R E R, ठीक। पूछ क्या रहा है आपसे कि फ्रैक्शन को क्या लिख सकते हैं, फ्रैक्शन को क्या लिख सकते हैं। अच्छा, आपको क्या लग रहा है कि ये यहाँ से यहाँ कैसे आया? तो आप ये सोच सकते हैं भाई पलट दिया, और इसको हम पलटें, सिस्टम को हम पलट दें तो क्या बनेगा, M E T S Y S. अगर इसको सीधा पलट दिया जाए, वो तो यहाँ पे लिखा नहीं है। यहाँ पे बेसिकली क्या किया गया है कि शुरुआत के तीन लेटर को पलट दिया गया है, तो इनको पलटने पे भी सेम ही बन रहा है। एस वाई एस को आप पलट दीजिए तो एस वाई एस ही बनेगा, और लास्ट के तीन लेटर को जो है वो पलट दिया गया है, तो टी एम को पलटा गया है, मतलब पलट, समझ रहे हैं ना, पलट, ठीक, तो एम ई टी बन रहा है, ठीक है। तो टी एम को पलटा गया है तो एम ई टी बन रहा है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे शुरुआत के तीन लेटर को पलटा गया है, एन ई ए को ए ई एन लिख दिया गया है, और आर ई आर को पलटा गया है तो आर ई आर को पलट के भी आर ई आर ही बन रहा है, ठीक है। तो शुरुआत के तीन लेटर मतलब शुरुआत छः है तो छः में शुरुआत के तीन को पलटा गया और लास्ट के तीन को पलट दिया गया। सिमिलरली यहाँ भी छः है तो यहाँ पे शुरुआत के तीन को पलटा गया, लास्ट के तीन को पलटा गया। अब यहाँ पे कुल मिला के आठ लेटर हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, शुरुआत के चार को पलटा जाएगा और लास्ट के चार को पलटा जाएगा। पलट दीजिए, सी ए आर एफ, शुरुआत के चार को पलट दिए, लास्ट के चार को पलटिए, एन ओ आई टी, ठीक, ऑप्शन पक्का होगा C A R F N O I T. देखिए पहला ये है, ठीक है, ये लास्ट वाला। तो इस प्रकार से जो है आसान प्रश्न होंगे, यूपीएससी में पूछा गया है। अब आइए पीसीएस पे। तो पीसीएस की जो जनता है वो सोच रही होगी भाई मेरे प्रश्न नहीं आ रहे हैं, ठीक है, आगे। अब देखिए डेट, डेट को W Z G V, date को डब्ल्यू जेड जी वी इसमें लिखा गया। अब देखिए प्रश्न सेम है, ऐसा ही यूपीएससी में मैथमेटिक्स केमिस्ट्री वाला प्रश्न था, एक और प्रश्न दिल्ली मुंबई वाला आया था यूपीएससी में। अब पीसीएस वाले भी सेम प्रश्न पूछ रहे हैं, तो यही सिमिलैरिटी होती है कि भाई जो है आपस में चूंकि सिलेबस सेम होता है तो कितनी कितनी डिफरेंसेस लाएंगे वो। थोड़ा सा आसान प्रश्न पीसीएस में पूछा जाता है, लेकिन सिमिलैरिटी होती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। तो डेट को डब्ल्यू जेड जी वी लिख दिया, तो डेट को डी ए टी ई, इसको क्या लिख दिया, डब्ल्यू, भूल गया मैं, डब्ल्यू जेड जी वी, तो डब्ल्यू जेड जी वी ऐसा लिख दिया डेट को, ठीक है। पूछ क्या रहा है आपसे, कम, कम मतलब किसी को बुलाइए, कम मतलब आना, कम मतलब आना, ठीक है, ठीक है। तो भाई इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो डेट को डब्ल्यू जेड जी वी लिख दिया। अब डेट, तो डेट को सामने डी के सामने डब्ल्यू है, तो डी के सामने डब्ल्यू है मतलब डी शुरुआत से चौथा लेटर है और डब्ल्यू पीछे से चौथा लेटर है, मतलब डी शुरुआत से चौथा लेटर है और डब्ल्यू पीछे से चौथा लेटर है। सिमिलरली ए पहले से चौथा लेटर है, सॉरी ए पहला लेटर है और जेड लास्ट से पहला लेटर है, पीछे से पहला लेटर है। सिमिलरली टी, टी कहाँ दिख रहा है यार आपको, टी, टी शुरुआत से एक प्रकार से बीसवां लेटर है, या आप कह लीजिए कि पीछे से, पीछे से एक, एक दो तीन चार पाँच छः सात, अब पीछे से जाइए आगे से जाइए घंटा फर्क नहीं पड़ता है, सेम ही आएगा। तो आगे से जो सातवां लेटर होगा जी वही होगा, देख लीजिए सातवां आगे से जी। ई, ई आगे से पांचवां लेटर है तो पीछे से पांचवां लेटर क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच, तो वी हो जाएगा। ठीक है, तो आप समझ पा रहे हैं कि भाई आगे और पीछे वाला हिसाब किताब है, तो वही आपको सीक्वेंस यहाँ भी फॉलो करना है। तो सी जो है आगे से तीसरा लेटर है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं सी आगे से तीसरा लेटर है, तो पीछे से तीसरा लेटर देख लीजिए क्या होगा, एक्स होगा। ठीक है, तो सी के सामने एक्स। अब ओ जो है, ओ, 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 ओ जो है, अब पीछे आगे कुछ भी कर लीजिए। ठीक है, अब आगे से करिए या पीछे से करिए घंटा फर्क नहीं पड़ता है। तो आगे से आप देख सकते हैं पंद्रहवां लेटर है। ठीक है, तो पीछे से पंद्रहवां देख लीजिए क्या होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, एल होगा, पीछे से एल होगा। ठीक है, नेक्स्ट एम, एम कहाँ दिख रहा है आपको, एम यहाँ पे है, मतलब आगे से तेरहवां, तो पीछे से तेरहवां क्या होगा, पीछे से तेरहवां एन होगा, तो एम के सामने एन। ई, ई आगे से पांचवा लेटर है तो पीछे से पांचवा, एक दो तीन चार पाँच, वी हो जाएगा। तो X L N V, X L N V, ठीक, पहला ऑप्शन। तो आसान सवाल था। नेक्स्ट टेबल को, अब यही बार बार प्रश्न आ रहा है, अब ये प्रश्न आप खुद से करिएगा। ठीक है, कि टेबल को अगर ये लिख सकते हैं तो क्या लिख सकते हैं, क्योंकि बार बार इसी प्रश्न जो है आप एक बार खुद से प्रैक्टिस करिएगा। ये मैं आपको क्वेश्चन ठीक से दिखा दे रहा हूँ, आप जो है खुद से प्रैक्टिस करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, पेन को 31 लिख सकते हैं, पी ए आर को 35 लिख सकते हैं, तो पैट को क्या लिख सकते हैं। ठीक है, ये प्रश्न है, तो देखते हैं क्या है। पेन को 31 लिख सकते हैं, पेन को 31 लिख सकते हैं, यहाँ पे आइए, पेन को क्या लिख सकते हैं, 31, ऐसा क्वेश्चन में लिखा है। फिर लिखा है पी ए आर को 35 लिख सकते हैं, पी ए आर को 35 लिख सकते हैं, तो पी ए टी इसको क्या लिख सकते हैं। अच्छा, सब फिर वही बात, चूंकि मैंने हर पेज पे देख सकते हैं कि मैंने अल्फ़ाबेट लिखा हुआ है, आपके लिए लिखा हुआ है, आपको भी एग्जाम में यही करना है। इस प्रकार के प्रश्न दिखें, कुछ मत करिए, सबसे पहले ए बी सी डी लिख दीजिए, उसके सामने नंबरिंग कर दीजिए ताकि आसानी से जो है हो जाए। तो पी जो है सोलह, सोलहवें नंबर पे है, तो पी के सामने 16 लिख दीजिए। ए पहले नंबर पे है, ए के सामने 1 रख दीजिए। एन, एन चौदहवें नंबर पे है, तो एन के सामने 14 लिख दीजिए। अब इनको आप ऐड करिए, 16 प्लस 1 प्लस 14 क्या आ रहा है, 31 आएगा, 16 14 30 प्लस 1 31, ठीक है, तो ये 31 आ रहा है। सिमिलरली आप पी ए आर के साथ करिए, आपको प्रश्न में बताता है भाई कि क्या उसने सोचा है, ठीक है, प्रश्न के हिसाब से। पी जो है 16 नंबर पे है तो पी के सामने 16, ए जो है वो पहला पहला, आर कौन से नंबर पे है, अठारह अठारह। इसको भी जब आप ऐड करिएगा सोलह प्लस वन प्लस अठारह, तो ये भी आपका थर्टी फाइव बन रहा है। तो सिमिलरली आपको पी ए टी के साथ करना है, तो पी जो है सोलह, ए जो है वन और टी, टी जो है ट्वेंटी, ट्वेंटी, ठीक है। इसको आप ऐड कर दीजिए तो क्या आएगा, थर्टी सेवन। तो पी ए टी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, थर्टी सेवन। आसान था, कोई मुश्किल नहीं था, ठीक है। तो थर्टी सेवन पक्का ऑप्शन में होगा, ये रहा, ठीक। ये अठारह में प्रश्न आया था, यूपीपीसीएस अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी जे, जी जे है, ठीक है, जी जे और क्यू यू, इसके बीच जो भी संबंध है वो इन आपस में किसमें है। इस प्रकार का एक प्रश्न शायद मैंने ऑलरेडी पिछले वाले लेक्चर में या किसी में किया था। तो जी जे और क्यू यू में जो संबंध है वो किसमें है, ठीक है, देखते हैं क्या संबंध है। तो जी और जे, जी जे क्यू यू, ठीक। तो जी जे में क्या है कि जी में अगर मैं एक दो तीन, तीन ऐड कर दूं तो जे मिल जा रहा है। क्यू, क्यू कहाँ है, क्यू यहाँ पे है। क्यू में मैं एक दो तीन चार, चार ऐड कर दूं, यहाँ पे मैं तीन ऐड करने पे और यहाँ पे क्यू में चार ऐड करने पे जो है एक प्रकार से यू मिल जा रहा है, ठीक है। वही संबंध आपको एक प्रकार से मेरे को ऐसा युग्म, ऐसा जोड़ा देखना है ऑप्शन में से जिसमें तीन और चार ऐड करने पे चीजें मिल जाएं, ठीक है। तो बी में से तो एक ही ऐड करने पे मिल जा रहा है, तो ये तो ऑप्शन ऐसे एलिमिनेट हो गया। ए में से भी वन ऐड करने पे हो रहा है, ये भी एलिमिनेट हो गया। अब तीन, A B C, A B C D, तो यहाँ पे तीन ऐड करने पर ए से डी मिल रहा है। अच्छा, एस और डब्ल्यू में देख ले रहे हैं, एस और डब्ल्यू में, एस और डब्ल्यू में एक दो तीन चार, हाँ, तो ये वाला ऑप्शन जो है ये सही हो जाएगा, क्योंकि ए और डी में जो है इसमें तीन का डिफरेंस है, तीन अल्फ़ाबेट का, ये प्रकार से तीसरे नंबर पे आता है, ये चौथे नंबर पे है, तो यही सीक्वेंस जी जे और क्यू यू के हिसाब से बन रहा है। बाकी आप देख सकते हैं तो इसमें भी नहीं बनेगा, क्यों नहीं बनेगा, डी एच, डी एच, तो डी के बाद ई एफ जी, देख सकते हैं यहीं पे चार का डिफरेंस हो गया, तो यहीं से नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि पहले वाले में अपने को तीन का चाहिए, तो वो ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करिए। हाँ, ये वाला प्रश्न है, ये थोड़ा सा अलग है लेकिन आसान है, ठीक है। तो क्वेश्चन को आपको ऑब्जर्व करना होता है, एक प्रकार के क्वेश्चन आप प्रैक्टिस मैथमेटिक्स में या आप जनरल एबिलिटी ही कह लीजिए, रीजनिंग कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, लॉजिकल रीजनिंग, बेसिकली इस प्रकार के प्रश्न होते हैं कि आपने ठीक ठाक क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिया हो, पी वाई क्यू कर लिया हो, तो एग्जाम में आपको सिमिलर क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तीस प्लस चालीस को पंद्रह बीस लिख दिया, अब कोई सोचेगा भाई कैसे लिख दिया, तीस प्लस चालीस तो सत्तर होता है, कैसे लिख दिया पंद्रह बीस, उसने कुछ सोच समझ के लिखा है। तीस का आधा कर दिया थर्टी बाई टू प्लस चालीस का आधा कर दिया बीस बाई टू, तो थर्टी बाई टू को पंद्रह लिख सकते हैं और चालीस बाई टू को बीस लिख सकते हैं। Similarly thirty six plus twenty eight को thirty six by two plus twenty eight by two, इसको एटीन और फोर्टीन लिख सकते हैं। सिमिलरली चालीस और बीस को forty by two plus twenty by two, इसको क्या लिख सकेंगे बीस दस, ऐसा ही लिखा हुआ है। तो बोला इसको क्या लिख सकते हैं, तो वही कर दीजिए fifty by two plus twenty two by two, क्या हो जाएगा पच्चीस ग्यारह, ठीक, पच्चीस ग्यारह यहाँ सी ऑप्शन है।
तो आसान सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित अक्षरों में से कौन सा अक्षर जी और क्यू के बिल्कुल मध्य में है? जी और क्यू के बिल्कुल मध्य में है, देखते हैं क्या है। तो आपको ये तो आसान सवाल है, जी और क्यू। देखिए जी यहाँ पे है सातवें नंबर पे, क्यू सत्रहवें नंबर पे है, इसके मध्य में कौन सा है? इसके बीच में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, सात आठ नौ, नौ है कुल मिला के लेटर। तो आप देख सकते हैं कि इसमें जो पांचवा लेटर होगा एक दो तीन चार पाँच, मतलब जो एल होगा, आप जी से जाइए, जी से भी पांचवें नंबर पे आपको मिलेगा, और पीछे से जाइए आप एक दो तीन चार पाँच, पीछे से भी क्यू से पीछे की तरफ जाइए तब भी आपको पांचवें नंबर पे मिलेगा, जी से आगे की तरफ जाइए पांचवें नंबर मिलेगा। बाकी आप कई तरीके से कर सकते हैं। मान लीजिए जी और क्यू के बीच में कुल मिला के नौ लेटर्स हैं, तो nine plus one by two, मतलब जो पांचवा लेटर होगा दस बाई दो पाँच, तो पांचवा लेटर जो होगा वो होगा। और दूसरा तरीका है, जी सातवें नंबर पे है, क्यू सत्रहवें नंबर पे है, तो जी सातवें पे है, क्यू कितने पे है, सत्रहवें पे है, तो बाई टू, सत्रह सात कितना हो गया चौबीस, चौबीस बटे दो कितना हो गया बारह, तो बारहवां लेटर जो होगा वही होगा, तो बारहवां आपका एल है। किसी प्रकार से करिए, इतना कुछ करने की जरूरत भी नहीं है, तो खैर दिख ही रहा है, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इंग्लैंड को ये कह सकते हैं, फ्रांस को ये कह सकते हैं, तो ग्रीस को क्या कह सकते हैं? वाह, तो ये प्रश्न है, ठीक है। तो सिमिलर क्वेश्चन है, मैंने कितनी बार तो करा दिया, खैर कर लेते हैं। इंग्लैंड को क्या कह सकते हैं? इंग्लैंड, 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 ठीक। तो इंग्लैंड को बोल रहा है क्या ले सकते हैं, one two three four five two six, one two three four five two six, one two three four five two six, ठीक। दूसरा क्या बोल रहा है? दूसरा बोल रहा है फ्रांस को सात सौ पचासी दो सौ इक्यानवे, सात सौ पचासी दो सौ इक्यानवे, ठीक। पूछ क्या रहा है? ग्रीस, ग्रीस को क्या लिखा जाए, ग्रीस को क्या लिखा जाए, ऐसा प्रश्न पूछ रहा है। तो जी को तीन से रिप्रेजेंट करें तो जी के सामने तीन लिख दीजिए। आर कहाँ दिख रहा है आपको? आर यहाँ पे दिख रहा है। आर को आठ से लिख रहे हैं तो आर के सामने आठ लिख दीजिए। ई, ई आपको कहाँ दिख रहा है? ई यहाँ दिख रहा है। ई को वन से कर रहे हैं तो ई के सामने वन लिख दीजिए। फिर ई है, ई के सामने वन लिख दीजिए। सी को क्या लिख सकते हैं? सी आपको कहाँ दिख रहा है? सी यहाँ दिख रहा है। सी के सामने नाइन है तो यहाँ नाइन लिख दीजिए। ई के सामने वन है तो वन लिख दीजिए। तो तीन सौ इक्यासी एक सौ इक्यानवे ऑप्शन में होगा, ये रहा ए ऑप्शन। तो आसान सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, तो लास्ट के चार सवाल हैं, तेजी से देखते हैं क्या क्या है। तो कैश को ये लिख सकते हैं, तो इसको क्या लिख सकते हैं? अब ये प्रश्न मैं आपके ऊपर छोड़ दे रहा हूँ, कितनी बार तो ये प्रश्न हम लोगों ने कर लिया, ठीक।
जैसा ये प्रश्न था सिमिलर ये भी प्रश्न है, खैर करवा दे रहे हैं, ऐसा नहीं कि आपको लेके भी छोड़ दिया। सीपीआई को डीएमके लिख दिया तो ये <laughs> पार्टी का नाम ले लिया है इसने, CPI communist party of India, और बीजेपी, बीजेपी तो खैर बहुत फेमस है। तो सीपीआई और डीएमके, ठीक है, सीपीआई को मैं डीएमके लिख सकता हूँ तो बीजेपी को क्या लिख सकता हूँ, खैर देखते हैं। तो सी में वन ऐड कर दिया तो डी आ गया, जैसा कि आप देख सकते हैं कि सी में वन ऐड कर देंगे तो डी आ जाएगा। तो सीपीआई को डीएमके लिखा गया है, देखते हैं क्या है सिमिलैरिटी है। सी में मैंने वन ऐड कर दिया तो डी मिल गया, तो प्लस वन। पी में, पी कहाँ है, पी यहाँ पे है, तो पी के सामने क्या है, एम है, पी के सामने एम है, तो पी में से एक दो तीन, तीन माइनस कर देंगे तो माइनस थ्री एम मिल रहा है। और आई के सामने क्या है, के, आई के सामने के मतलब प्लस टू, मतलब आई में प्लस टू कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, के मिल जाएगा। तो पूछ क्या रहा है आपसे, बीजेपी, बीजेपी के बारे में पूछ रहा है ना, बीजेपी पूछ रहा है, ठीक है। तो बीजेपी में वही काम करिए, पहला लेटर के साथ प्लस वन करना है तो पहला के साथ प्लस वन कर दीजिए, बी के सामने क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। फिर जे के सामने जो है वो बेसिकली माइनस थ्री, दूसरे वाले के साथ माइनस थ्री करना है तो एक दो तीन, जे के सामने जी आ जाएगा। और लास्ट वाले के साथ आई के साथ प्लस टू हुआ है तो यहाँ भी प्लस टू कर दीजिए, पी के साथ प्लस टू तो आर, तो सी जी आर. खैर सी जी आर नाम की कोई पार्टी तो नहीं है, तो ये हो गया, ठीक है, बी ऑप्शन। कमल को ये लिख सकते हैं तो महल को क्या लिख सकते हैं, देख लेते हैं भाई। जब कमल हसन को ये लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, two one four one three, two one four one three, तो महल को क्या लिख सकते हैं, तो खैर एम, एम के सामने चार है तो चार लिख दीजिए, ए के सामने वन है तो वन लिख दीजिए, एच यहाँ पे है नहीं कमल में, खैर एच को छोड़ दीजिए, ए के सामने वन है तो वन लिख दीजिए, और एल के सामने थ्री है तो थ्री लिख दीजिए। तो क्या है, शुरुआत में इकतालीस है, लास्ट में तेरह है, ऐसा ऑप्शन देखिए कहाँ है, ऑप्शन में दिया हुआ है, शुरुआत में इकतालीस लास्ट में तेरह, ठीक, यही वाला ऑप्शन हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन को तेजी से देखते हैं। ये प्रश्न मुझे अच्छा लगा लास्ट वाला, तो जुलाई वाला जो प्रश्न हम लोगों ने किया था सिमिलर प्रश्न है। खैर देखते हैं, वेडनेसडे के लिखने को के लिखने का निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग होगा जब शब्द के प्रथम, बीच के तथा अंतिम अक्षर। तो एक बार प्रश्न को ठीक से पढ़ते हैं, क्या है प्रश्न, ठीक है, प्रश्न को हम लोग ठीक से पढ़ते हैं।
बोल रहा है कि वेडनेसडे को लिखने का निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग होगा जब शब्द के प्रथम प्रथम अक्षर क्या है, डब्लू है, ठीक। बीच, बीच वाला कौन सा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो बीच वाला पांचवा लेटर होगा, मतलब ई जो है वो बीच में है, ठीक है। तो डब्लू ई, प्रथम अक्षर डब्लू हो गया, बीच वाला ई हो गया, अंतिम, अंतिम क्या है, वाई, ठीक। तो अंतिम अक्षर जो है, प्रथम, बीच और अंतिम अक्षर, और शब्द के सभी स्वर, तो स्वर को अंग्रेजी में जो है वॉवेल कहते हैं, वॉवेल और कॉन्सोनेंट होते हैं ना, बचपन में आप लोगों ने पढ़ा होगा वॉवेल कॉन्सोनेंट, स्वर और व्यंजन, ठीक है। तो जितने भी स्वर हैं, जितने भी स्वर हैं, स्वर आपके पांच होते हैं, ए ई आई ओ यू, ठीक, पता ही है आप लोगों को। तो जो वॉवेल होते हैं उनको, और जो भी ये तीन मेंशन किया है, प्रथम, बीच और अंतिम, इनको हम लोग जो है छोटे अक्षरों में लिखें। तो डब्ल्यू जो प्रथम है उसको छोटे में लिखता है, डब्लू को यहीं पे लिख देते हैं, डब्लू को छोटे में लिख दिया तो स्मॉल डब्लू लिख दिया, ठीक है, इस प्रकार से। फिर बोल रहा है कि बीच वाले को छोटा लिखना है तो स्मॉल ई कहीं पे यहाँ पे बीच वाला जो है बीच में आएगा, और वाई जो है एक प्रकार से वो छोटा है तो वाई जो है एक प्रकार से स्मॉल है, ठीक। अब बोल रहा है कि जितने भी कॉन्सोनेंट हैं उसको भी छोटा लिखना है, तो दूसरे नंबर पे जो सॉरी जो वॉवेल है, जितने भी स्वर हैं उनको छोटा लिखना है, तो वॉवेल है ए ई, ई को फिर से आप छोटा लिख दीजिए। डी वॉवेल नहीं है, डी स्वर नहीं है तो डी को आप कैपिटल में लिखिए। एन स्वर नहीं है, एन वॉवेल नहीं है तो एन को आप कैपिटल में लिखिए। फिर ये ई वाला बीच में था, छोटा लिखना है तो ऐसे हमने ऑलरेडी छोटा लिख रखा है, ठीक है। एस, एस जो है वो वॉवेल नहीं है तो उसको कैपिटल में लिखिए, ठीक है। फिर डी, डी भी जो है वो वॉवेल नहीं है उसको कैपिटल में लिखिए। ए वॉवेल है इसको स्मॉल में लिख दीजिए। और वाई जो है वो अंतिम अक्षर है जिसको अपने को वॉवेल में मतलब छोटा लिखना है तो लिख दिया है मैंने ऑलरेडी। अब देख लीजिए ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है, तो यहाँ पे तो ये नहीं है होगा, ठीक है, ये भी नहीं होगा, तो ये इन दोनों में से देखते हैं तो कैपिटल एन वाला होगा, कैपिटल एन वाला ये वाला हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन। तो आसान था आज हम लोगों ने बेसिकली कल वाले टॉपिक से मैं मानता हूँ ये टॉपिक थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा था, थोड़ा सा रिलेटिवली थोड़ा सा मुश्किल था, लेकिन मुश्किल उश्किल कुछ है नहीं, आप बेसिकली एक बार देख लीजिए, समझ लीजिए, तो उसमें कुछ है नहीं, प्रश्न निकल जाएंगे। आप देख सकते हैं कि एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, ऑप्शंस आपके निकल जाएंगे। तो आपको ये सीरीज पसंद आ रहा हो सब कुछ तो आप इसको लाइक कर सकते हैं। हम लोग फिर से कल जो भी नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। और ये जितने भी ये टॉपिक्स आ रहे हैं लॉजिकल रीजनिंग वाले, इसमें मैं देख रहा हूँ कि भाई प्रश्न ठीक ठाक पूछे गए हैं, मैथमेटिक्स सेक्शन से रिलेटिवली ज़्यादा प्रश्न पूछे गए हैं। तो खैर हम लोग फिर से मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, ठीक से पढ़ाई करते रहिए, बाय।